नमस्कार दोस्तों, Learn With RJ में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ Sales and Distribution मैनेजमेंट के MCQs को। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, selling include advertising, transfer of title from seller to buyer, sales promotion या नन ऑफ दीज। विक्रय में शामिल है विज्ञापन देना, विक्रेता से क्रेता को स्वामित्व का स्थानांतरण, बिक्री संवर्धन या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा कि विक्रय का मतलब होता है transfer of title from seller to buyer. विक्रेता से क्रेता को जब स्वामित्व का स्थानांतरण होता है तो इसे हम सेलिंग कहते हैं। अगला प्रश्न है, what is not a sales force promotion scheme? Bonus to sales force, slotting allowance, sales force contest या नन ऑफ दीज। निम्न में से कौन सा बिक्री बल प्रोत्साहन योजना नहीं है? बिक्री बल को बोनस, स्लॉटिंग भत्ता, बिक्री बल प्रतियोगिताएं या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, स्लॉटिंग अलाउंस ये प्रोत्साहन योजना नहीं होती है। बिक्री बल को यदि बोनस दिया जाता है या कोई प्रतियोगिता कराई जाती है तो वो प्रोत्साहन योजना में आती है। अगला प्रश्न है, किस तरीके के विज्ञापन के प्रकार का उपयोग तब किया जाता है जब उत्पाद पीएलसी के विकास चरण में प्रवेश करता है? चयनात्मक विज्ञापन, अनुस्मारक विज्ञापन, प्राथमिक विज्ञापन या इनमें से कोई नहीं। Which type of advertisement is used when the product enter into growth stage of PLC? PLC मतलब product life cycle. Selective advertising, reminder advertising, primary advertising या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, सेलेक्टिव एडवर्टाइजिंग। सेलेक्टिव एडवर्टाइजिंग मतलब चुनिंदा तरीके से, यानी कभी किस समय पे विज्ञापन देना है, कितना देना है, ये चयनात्मक तरीके से तय किया जाता है। प्राथमिक विज्ञापन पहले स्टेज में होता है और रिमाइंडर एडवर्टाइजिंग जो है ये थर्ड स्टेज में होता है। सेकंड स्टेज में जनरली जो है सेलेक्टिव एडवर्टाइजिंग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बिक्री संवर्धन उपकरण नहीं है? Which of the following is not a sales promotion tool? Discount छूट, डीलर कॉन्टेस्ट या डीलर प्रतियोगिताएं, एडवर्टीजमेंट विज्ञापन या कंज्यूमर कॉन्टेस्ट उपभोक्ता प्रतियोगिता। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। एडवर्टीजमेंट एक अलग चीज़ होती है, ये बिक्री संवर्धन का हिस्सा नहीं है, ठीक है, ये प्रमोशन मिक्स का हिस्सा है, सेल्स प्रमोशन का हिस्सा नहीं है। बाकी तीनों सेल्स प्रमोशन के हिस्से होते हैं। अगला प्रश्न है, बिक्री के बाद सेवा किसका हिस्सा है? After sale service is a part of core product मूल उत्पाद, ऑगमेंटेड प्रोडक्ट संवर्धित उत्पाद, टेंजिबल प्रोडक्ट मूर्त उत्पाद। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, संवर्धित उत्पाद या ऑगमेंटेड प्रोडक्ट। अगला प्रश्न है, खरीदारी की प्रक्रिया तब शुरू होती है जब कोई खरीदार किसी को पहचानता है।
किसको पहचानता है? उत्पाद या उत्पाद के लिए एक विज्ञापन या पिछली यात्रा का एक विक्रेता या समस्या या आवश्यकता। The buying process start when a buyer recognize a product, advertisement for a product, sales person from a previous visit या प्रॉब्लम और नीड। तो देखो बाइंग प्रोसेस तो तभी स्टार्ट होता है जब कोई नीड पैदा होती है, कोई आवश्यकता पैदा होती है। ठीक है, जब आवश्यकता पैदा हो जाती है तब हम प्रोडक्ट और एडवर्टीजमेंट की ओर ध्यान देते हैं। सबसे पहली चीज़ है प्रॉब्लम या नीड का पैदा होना। अगला प्रश्न है, marketing help firm to increase their profit by. विपणन कंपनियों को किस तरीके से अपना लाभ प्रदान या बढ़ाने में मदद करता है? Increase in sales, increase in product, increase in price या इंक्रीज इन कस्टमर। तो देखो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ग्राहकों में वृद्धि या इंक्रीज इन कस्टमर। ठीक है, जब कस्टमर बढ़ेंगे तो बिक्री अपने आप बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस आप ज़्यादा भी ले सकते हैं यदि कस्टमर उस चीज़ को पसंद कर रहा है तो। तो विपणन का मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि कस्टमर को बढ़ाना। ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, inside sale is known as, आंतरिक बिक्री को कहा जाता है direct marketing, tele marketing, social marketing या वर्चुअल मार्केटिंग। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, टेली मार्केटिंग। इसे जो है इनसाइड सेल नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, what is a attempt to reduce the demand for the consumption of a specific product और service on a permanent और टेम्पोररी बेसिस। अस्थायी या अस्थायी आधार पर किसी विशिष्ट उत्पाद या सेवा की खपत मांग को कम करने का एक प्रयास कहलाता है। डी मार्केटिंग, रीमार्केटिंग, ऑस्टेंसिबल मार्केटिंग या सिंक्रोनिक मार्केटिंग। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, डी मार्केटिंग। डी मार्केटिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें अपने प्रोडक्ट की डिमांड को कम करने का प्रयास किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, inbound logistic is a flow of material from manufacturer to distributor, a flow of material from distributor to retailer, a flow of goods from retailer to consumer या a flow of raw material from supplier to manufacturer. तो यहाँ पे इनबाउंड लॉजिस्टिक का मतलब होता है कि रॉ मटेरियल को सप्लायर से मैन्युफैक्चर तक पहुँचाने के लिए जो फ्लो होता है वो इनबाउंड लॉजिस्टिक कहा जाता है। अगला प्रश्न है, what play a dominant role in S C M, production, product development, logistic या कंपटीटर। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, लॉजिस्टिक। अगला प्रश्न है, which marketing is responsible for ensuring that product in distributor and reseller locations get sold out. कौन सा विपणन यह सुनिश्चित करने के लिए जिम्मेदार है कि वितरक और पुनर्विक्रेता के स्थान पे प्रोडक्ट बिक जाए? चैनल, टेली, ऑनलाइन या पीओएस। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, चैनल। ठीक है ना।
विपणन का जो चैनल होता है उसकी जिम्मेदारी होती है कि प्रोडक्ट जो है वो डिस्ट्रीब्यूटर और रिटेलर के पास से उसके लोकेशन पे बिक्री हो जाए। अगला प्रश्न है, एक चैनल मार्केटिंग मैनेजर आमतौर पे किस कार्य के लिए जिम्मेदार होता है? और channel marketing manager is typically responsible for the which function? Sell in, sell through, sales budgeting या सेल्स कंट्रोल। तो मार्केटिंग मैनेजर का मेन काम होता है सेल्स बजटिंग। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, kiosk is an example of wholesaling, retailing, franchising या बाइंग ऑर्गेनाइजेशंस। कियोस्क किसका उदाहरण है? थोक बिक्री, खुदरा बिक्री, फ्रेंचाइजिंग या क्रय संगठन। तो कियोस्क जो है रिटेलिंग के लिए यूज किया जाता है, छोटे छोटे सेंटर बनाए जाते हैं वस्तुओं को बेचने के, उसे कियोस्क कहा जाता है। तो ये रिटेलिंग का ही एक हिस्सा है। अगला प्रश्न है, department store are example of. Department store किसके उदाहरण हैं? थोक बिक्री, खुदरा बिक्री, फ्रेंचाइजिंग, होलसेलिंग, रिटेलिंग या फ्रेंचाइजिंग। तो देखो डिपार्टमेंटल स्टोर जो है ये रिटेलिंग के लिए यूज होते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, किसमें प्रभाग व्यापी जानकारी होती है और यह डेटा वेयर हाउस से सस्ता होता है? What contains division wide information and cheaper than a data warehouse? Data mining, data collection, data synthesis या डेटा मार्ट। तो देखो डेटा मार्ट यहाँ पे सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, by maintaining contact after the sales the seller is in a position to become more accepted by the customer, which invariably lead to the learn about competitors, learn about society, learn about market या sales person learn more about the customer and its choice. बिक्री के बाद संपर्क बनाए रखने से विक्रेता ग्राहक द्वारा अधिक स्वीकार्य बनने की स्थिति में हो जाता है, जो निश्चित रूप से किस ओर ले जाता है। तो यदि ऐसा होता है तो सेल्स पर्सन जो है अपने कस्टमर के बारे में और अपने कस्टमर के चॉइस के बारे में अधिक जान पाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उपभोक्ता बिक्री प्रचार में ग्राहकों को किसी तरह से प्रतिक्रिया देने के लिए प्रेरित करने के लिए डिजाइन किए गए विभिन्न प्रकार के क्या शामिल हैं? Consumer sales promotion encompass a variety of what design to induce customer to respond in the some way. Short term promotion technique, long term sales promotion method, improved employee morale या कस्टमाइज परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे देखो सेल्स प्रमोशन कभी भी शॉर्ट टर्म में आ, कस्टमर को आकर्षित करने के लिए किया जाता है, ठीक है ना। तो कंज्यूमर सेल्स प्रमोशन जो है शॉर्ट टर्म प्रमोशन टेक्निक है जो कंज्यूमर के रिस्पांस को इंड्यूस करने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, what is the role of the sales manager in effective pathway to generate sales? बिक्री उत्पन्न करने के लिए बिक्री प्रबंधक की भूमिका क्या है? एक, बिक्री को प्रतिबंधित करें, मैनेज सेल्स, कर्मचारियों का प्रबंधन करें, मैनेज एम्प्लॉई, संसाधनों का प्रबंधन करें, मैनेज रिसोर्सेज, या रिकॉर्ड को प्रबंध करें, मैनेज रिकॉर्ड। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मैनेज सेल्स। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तिगत विक्रय का प्रमुख लाभ है? Which of the following is a major advantage of personal selling? Targeted message, लक्षित संदेश, रीच एंड फ्रिक्वेंसी, पहुंच और आवृत्ति, मोर सेल्स, अधिक बिक्री, या नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा कि पर्सनल सेलिंग में आप टारगेटेड मैसेज कर सकते हैं, लक्षित संदेश को ग्राहकों तक पहुँचा सकते हैं। अगला प्रश्न है, what is any paid form of the non personal persuasion and promotion of idea, goods and service? Advertising, personal selling, publicity या सेल्स प्रमोशन। गैर व्यक्तिगत अनुनय और विचारों, वस्तुओं और सेवाओं के प्रचार का कोई भुगतान किया हुआ रूप है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, एडवर्टाइजिंग या विज्ञापन। ठीक है, यह अव्यक्तिगत होता है, गैर व्यक्तिगत होता है और इसके लिए भुगतान करना पड़ता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, what derive a person toward selection of a particular shop of supplier of goods और सर्विस? किसी व्यक्ति को किसी विशेष दुकान या वस्तुओं या सेवाओं के आपूर्तिकर्ता के चयन की ओर प्रेरित क्या करता है? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, संरक्षण, पैट्रोनेज। उपभोक्ता संरक्षण प्रेरणाओं में ये आता है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, what can be produce and marketed as a product? किसे एक उत्पाद के रूप में उत्पादित और विपणन किया जा सकता है? इंफॉर्मेशन, जानकारी, सेलिब्रिटीज, हस्तियाँ, प्रॉपर्टीज या कोई गुण या ऑर्गेनाइजेशन, संगठन। तो देखो, किसी भी इंफॉर्मेशन को आप उत्पाद के रूप में बना सकते हैं और उसे मार्केटिंग कर सकते हैं। आज के इंफॉर्मेशन एज में ये काफ़ी पॉपुलर हो गया है कि इंफॉर्मेशन को भी एक प्रोडक्ट बना लिया जाए। अगला प्रश्न, customer are showing greater price sensitivity in their search for. ग्राहक अपनी खोज में अधिक मूल्य संवेदनशीलता दिखा रहे हैं, संवेदनशीलता दिखा रहे हैं। सही उत्पाद, सही सेवा, कीमत या सही दुकान। The right product, the right service, value या द राइट स्टोर. तो देखो, जब प्राइस सेंसिटिव मार्केट है यानी वो वैल्यू के ऊपर फोकस कर रहे हैं कंज्यूमर, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ग्राहक केंद्रित दर्शन को किस अवधारणा के रूप में जाना जाता है? The customer focused philosophy is known as the which concept? आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। ठीक है, प्रोडक्शन, प्रोडक्ट और सेलिंग तो नहीं होगा, मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में कंज्यूमर सेटिस्फेक्शन की बात की जाती है। अगला प्रश्न है, जब क्रय शक्ति का समर्थन किया जाता है तो इच्छाएं क्या बन जाती हैं? When backed by the buying power, want becomes social need, सामाजिक आवश्यकताएं, एक्सचेंज, डिमांड या मांग, फिजिकल नीड, शारीरिक ज़रूरतें। तो देखो, सबसे पहले व्यक्ति के मन में कोई इच्छा आती है, वांट आती है, और जब उस वांट को पूरा करने के लिए बाइंग पावर आ जाता है तो वो डिमांड में बदल जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the process of direct communication between the sales person and a prospect is called personal selling, direct marketing, advertising या नन ऑफ दीज. विक्रय करने वाले व्यक्ति और संभावित ग्राहक के बीच सीधे संचार की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसे हम कहते हैं personal selling. Option number A आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, what is the marketing of a social message with a view of change behaviour of people habit. किसे लोगों की आदत के व्यवहार को बदलने के उद्देश्य से एक सामाजिक संदेश के रूप में विपरीत किया जाता है? Green marketing, social marketing, गैम्टियस मार्केटिंग या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, सोशल मार्केटिंग, सामाजिक विपणन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें किसी सामाजिक संदेश को आ, लोगों के व्यवहार को बदलने के उद्देश्य से मार्केट किया जाता है। अगला प्रश्न है, मार्केटिंग के सेवन पी में शामिल हैं। Seven P of marketing include process, people, physical evidence या ऑल ऑफ दीज. तो देखो, जो सर्विस मार्केटिंग होती है इसके सेवन पीज हो, होते हैं, ठीक है ना। फोर पीज तो वही होते हैं, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस और प्रमोशन, ठीक है। फोर पीज वही होते हैं जो प्रोडक्ट वाले में होते हैं, और तीन एडिशनल पीज सर्विस मार्केटिंग में जुड़ जाते हैं, प्रोसेस, पीपल और फिजिकल एविडेंस, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा कि ये तीनों ही जो है सेवन पीज ऑफ मार्केटिंग के अंग हैं। अगला प्रश्न है, companies using team of sales person specialize in sales, marketing, engineering, finance and technical support used for the managing complex account is known as. जब जटिल खातों के प्रबंधन के लिए बिक्री, विपणन, इंजीनियरिंग, वित्त, तकनीकी सहायता में विशेषज्ञता रखने वाले सेल्स पर्सन की टीम का उपयोग कंपनी द्वारा किया जाता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं टीम सेलिंग, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, the sales people of sales force sell their product may be relevant to a wide variety of products, type of customers and broad geographical area is known as product sales force, customers, more importantly actions, personal selling, promotion mix, dealer promotion method या सेल्स प्रमोशन। खरीदारों की प्राथमिकताएं, दृढ़ विश्वास और सबसे महत्वपूर्ण कार्रवाई करने का सबसे प्रभावी प्रचार उपकरण क्या है? तो ये है पर्सनल सेलिंग, ठीक है, व्यक्तिगत विक्रय। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, designing sales force strategy and structure, recruit and select, training compensation, supervise and evaluation are the major step of. बिक्री बल की रणनीति बनाना, संरचना को डिजाइन करना, भर्ती करना, चयन करना, प्रशिक्षण देना, मुआवजा, पर्यवेक्षण और मूल्यांकन, ये सब किसके चरण हैं?
डिजाइनिंग सेल्स फोर्स, बिक्री बल को डिजाइन करना, सेल्स फोर्स मैनेजमेंट, बिक्री बल का प्रबंधन, सेल्स फोर्स स्ट्रेटेजी यानी बिक्री बल की रणनीति या structure of the sales force, बिक्री बल की संरचना। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सेल्स फोर्स मैनेजमेंट, विक्रय बल का प्रबंधन, इसमें ये सारे काम करने पड़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, fringe benefit, variable amount, fixed amount, expenses are the part of what in the sales force management. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, कंपनसेटिंग। ठीक है, फ्रिंज बेनिफिट यानी additional benefit, variable amount, fixed amount, expenses, ये सब कंपनसेशन के अंतर्गत आ जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, providing knowledge of product, personality development, communicating the criteria to the sales person are the part of sales force management. औपचारिक उत्पाद का ज्ञान प्रदान करना, व्यक्तिगत विकास, विक्रेता को मापदंड बताना, बिक्री बल प्रबंधन में कौन सा अंग है? फॉर्मल इवैल्यूएशन, औपचारिक मूल्यांकन, क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन, गुणात्मक मूल्यांकन, प्रोडक्ट इवैल्यूएशन, उत्पाद मूल्यांकन या फिर training evaluation, sales force, complex structure या टेरिटोरियल सेल्स फोर्स। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर। अगला प्रश्न देखिए, the sales people who travel to call on customer is known as outside sales force, field sales force, inside sales force या बोथ ए एंड बी। तो देखो, जब सेल्स पर्सन जो है ट्रेवलिंग करता रहता है और कस्टमर के लिए आ, काम करता रहता है तो इसे आउटसाइड सेल्स फोर्स भी कहते हैं, फील्ड सेल्स फोर्स भी कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, व्यक्तिगत विक्रय प्रक्रिया में बातचीत के बाद अगला कदम क्या होता है? What is the next step after negotiation in personal selling process? The opening, need and problem identification, closing the sales या डीलिंग विथ ऑब्जेक्टिव। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। जब सारी बातचीत हो गई, निगोशिएशन हो गया, तो सेल्स को फाइनली क्लोज किया जाता है यानी पूरा किया जाता है। अगला प्रश्न है, what is the most effective promotional tool in the making buyer preference, conviction and प्रशिक्षण मूल्यांकन। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ये सारे क्वालिटेटिव। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सकारात्मक दृष्टिकोण का उपयोग, छिपी हुई आपत्तियों को तलाश करना, खरीदार से स्पष्टीकरण और आपत्तियों के लिए पूछना, ये सब क्या है? Use of positive approach, seek out hidden objections, ask for buyer for clarification and objections are known as approach, pre approach, handling objection या प्रॉस्पेक्टिंग एंड क्वालिफाइंग। तो देखो, व्यक्तिगत विक्रय में कई स्टेप होते हैं, इसमें हैंडलिंग ऑब्जेक्शंस इस वाले स्टेज में ये सारे काम किए जाते हैं कि पॉजिटिव अप्रोच से बात करना, ऑब्जेक्शंस जो छिपे हुए हैं क्रेता के मन में, उन सबको क्लियरिफाई करना, ठीक है, ये सब हैंडलिंग ऑब्जेक्शन वाले स्टेप में आता है। अगला प्रश्न देखिए, sales person who conduct business from their offices through telephone and visiting to the customer site is known as. ऐसे सेल्स पर्सन जो कार्यालय से टेलीफोन के माध्यम से या ग्राहकों के स्थान पर जाकर व्यवसाय करते हैं, इनको क्या कहा जाता है? इनको कहा जाता है इनसाइड सेल्स फोर्स, ठीक है, आंतरिक बिक्री बल। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, what involve the use of satisfied customer to convince the buyer of the effectiveness of the sales person product. इसमें विक्रेता के उत्पाद की प्रभावशीलता के बारे में खरीदार को आश्वस्त करने के लिए संतुष्ट ग्राहकों का उपयोग शामिल है। डिमॉन्स्ट्रेशन, गारंटी, ट्रेल ऑर्डर या रेफरेंस सेलिंग। तो देखो रेफरेंस सेलिंग आपका सही ऑप्शन होगा। रेफरेंस सेलिंग यानी संदर्भ विक्रय। इसके अंतर्गत किसी व्यक्ति को माल जब बेचा जाता है तो पुराने कस्टमर्स के व्यूज को वहाँ पे दिखाकर रेफरेंस देकर उनका कस्टमर को तैयार करने का प्रयास किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, यह उत्पाद कारक में शामिल नहीं है। What is not include in the product factor. भौतिक प्रकृति, फिजिकल नेचर, तकनीकी प्रकृति, टेक्निकल नेचर, उपयुक्तता, सुटेबिलिटी या इनमें से कोई नहीं। तो देखो उत्पाद के कारक में भौतिक प्रकृति और तकनीकी प्रकृति तो शामिल होती है, लेकिन सुटेबिलिटी शामिल नहीं होती है, क्योंकि सुटेबल होना तो व्यक्तिगत एक मत है ना, कोई चीज़ किसी व्यक्ति के लिए सुटेबल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही होगा। एक ही प्रोडक्ट जो है कुछ लोगों के लिए सुटेबल भी होगा, अनसुटेबल भी होगा, तो इसे नहीं तय किया जा सकता। अगला प्रश्न है, यदि उत्पाद वितरण के लंबे चैनल से गुजरता है तो विपणनकर्ता को महत्व देना होगा। If the product passes through a longer channel of distribution, the marketer will have to give importance to advertising विज्ञापन को, पर्सनल सेलिंग व्यक्तिगत विक्रय को, डायरेक्ट सेलिंग यानी प्रत्यक्ष विक्रय को, या नन ऑफ दीज. तो देखो जब लंबा डिस्ट्रीब्यूशन चैनल हो तो एडवर्टाइजिंग पे बल देना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगला प्रश्न है, which distribution system can be used to penetrate the rural market. किस वितरण प्रणाली का उपयोग ग्रामीण बाजार में पैठ बनाने के लिए किया जा सकता है? सैटेलाइट, उपग्रह, सेलेक्टिव, चयनात्मक, एक्सक्लूसिव, अनन्य या इंटेंसिव, गहन। तो देखो रूरल एरिया में यदि पैठ बढ़ानी है, पहुंच बढ़ानी है तो सैटेलाइट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को अपनाना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, which of the following is not included in the function of physical supply. निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक आपूर्ति के कार्य में शामिल नहीं है? स्टैंडर्डाइजेशन, मानकीकरण, स्टोरेज, भंडारण, ट्रांसपोर्ट, परिवहन, पैकेजिंग यानी पैकिंग। तो देखो स्टैंडर्डाइजेशन जो है ये भौतिक वितरण में शामिल नहीं होता है, बाकी तीनों चीज़ें भौतिक वितरण यानी फिजिकल सप्लाई में शामिल होती हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा यहाँ पे। अगला प्रश्न है, Market where there is no physical delivery of goods, वह बाजार जहां माल की भौतिक डिलीवरी नहीं होती है उसे क्या कहते हैं? Future market, spot market, perfect market या नन ऑफ दीज। तो जहाँ पे फिजिकल डिलीवरी वस्तुओं की नहीं होती है उसे फ्यूचर मार्केट कहते हैं, भविष्य का बाजार। ठीक है, क्योंकि वहाँ पे अभी आप सप्लाई नहीं करेंगे, भविष्य के लिए खाली सौदे हो रहे हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, पोस्ट द्वारा शॉपिंग करना कहलाता है। What is called shopping by post? Self service, mail order business, retail chain. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, mail order business by post किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, अधिक से अधिक आउटलेट्स की उपयोग करने की रणनीति कहलाती है। The strategy of using the many outlet as possible is called intensive distribution, cohesive distribution, wide distribution या ऑल ऑफ दीज। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, इंटेंसिव Distribution. अगला प्रश्न है, वैक्यूम क्लीनर के लिए वितरण का सबसे अच्छा माध्यम क्या है? The best channel of distribution for vacuum cleaner, पिछले वीडियो में भी हमने देखा था, direct marketing. Option number A आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, what means the set of marketing intermediaries through which the goods flow from the producer to the customer. किसका अर्थ है कि विपणन मध्यस्थों का समूह जिसके माध्यम से सामान उत्पादक से उपभोक्ता तक प्रवाहित होता है। तो इसी को हम चैनल ऑफ Distribution या वितरण प्रणाली कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, what means moving the finished good from one end of a producer to consumer. किसका अर्थ है कि तैयार माल को उत्पादक के एक छोर से उपभोक्ता तक ले जाना, माल का आदान प्रदान, माल का स्थानांतरण, भौतिक वितरण या इनमें से कोई नहीं। तो इसे हम कहते हैं फिजिकल Distribution. फिजिकल Distribution एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक एंड पे प्रोड्यूसर है, दूसरे एंड पे कंज्यूमर है और इसके बीच में माल का आदान प्रदान किया जा रहा है। तो ये फिजिकल Distribution में आता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, if marketing is done through the information and ordering machine placed in the stores is known as. यदि विपणन सूचना और दुकानों में रखी गई ऑर्डरिंग मशीन के माध्यम से विपणन किया जाएगा तो इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम कहेंगे kiosk marketing. Option number A आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ब्रेड और दूध किस प्रकार के उत्पाद हैं? Bread and milk are which kind of product. तो ये सब कन्वीनियंस के प्रोडक्ट हैं, यानी कि सुविधाजनक उत्पाद हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रतिकूल बाहरी कारक या रुझान जो कंपनी के लिए चुनौती पैदा कर सकते हैं वो कहलाते हैं ताकत, कमजोरी, अवसर या धमकी। The unfavourable external factor और trend that may pose challenge to the company is known as strength, weakness, opportunities या थ्रेट। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ये सारे थ्रेट कहलाते हैं एक कंपनी में। स्वॉट एनालिसिस का ये हिस्सा है। ठीक है, अगला प्रश्न है, the task of any business is to deliver what at the profit. किसी व्यवसाय का कार्य लाभ पहुंचाना है, ग्राहक की जरूरत, उत्पाद, ग्राहक मूल्य या गुणवत्ता।
Customer need, products, customer value या क्वालिटी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा कि किसी भी व्यवसाय को लाभ कमाने के लिए कस्टमर को वैल्यू प्रोवाइड करना जरूरी है। अगला प्रश्न है, what is the next stage of market segmentation? बाजार विभाजन या बाजार विभक्तिकरण का अगला चरण क्या होता है? इसका अगला चरण होता है मार्केट टारगेटिंग। ठीक है, पहले बाजार को बांटा जाता है, बांटने के बाद हर एक खंड पे अलग-अलग तरीके से टारगेट किया जाता है, अलग-अलग मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के माध्यम से। अगला प्रश्न है, the emotional attachment of a customer toward a brand is known as. किसी ब्रांड के प्रति ग्राहक की भावनात्मक लगाव को किस रूप में जाना जाता है? तो इसे हम ब्रांड लॉयल्टी कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा, ब्रांड वफादारी। कादरी नहीं है, ये वफादारी है। अगला प्रश्न है, the legalise revision of a brand is known as. किसी ब्रांड के वैधिकृत संशोधन को किस रूप में जाना जाता है? तो इसे हम जानते हैं ट्रेडमार्क के रूप में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। जब किसी ब्रांड को लीगल तरीके से मान्यता दे दी जाती है तो वो ट्रेडमार्क में बदल जाता है। अगला प्रश्न है, लॉजिस्टिक मीन्स। लॉजिस्टिक्स का मतलब क्या है? उत्पादन, माल का प्रवाह, उपभोग या विपणन चैनल। तो देखो लॉजिस्टिक का मतलब है माल का प्रवाह, परिवहन एक तरीके से कह सकते हैं इसे लॉजिस्टिक को। ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, किसमें निर्माता लक्ष्य बाजार में सीमित संख्या में आउटलेट पर उत्पादों की आपूर्ति करते हैं? In which manufacturer supply product to the limited number of outlet in the target market. तो जब सेलेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन होता है सब तब ऐसा किया जाता है चयनात्मक वितरण में। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, what is the process of dividing a potential market into distinct sub market of consumers with common need and characteristics. किस प्रक्रिया में एक संभावित बाजार को आम जरूरत और विशेषताएं वाले उपभोक्ताओं के अलग-अलग उपविभागों में या बाजारों में विभाजित किया जाता है? तो ऐसा हम मार्केट सेगमेंटेशन में करते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा, बाजार विभक्तिकरण। अगला प्रश्न है, A I D S stand for. A I D S का मतलब क्या है? तो यहाँ पे देखो, ए का मतलब होता है अटेंशन, आई का मतलब होता है इंटरेस्ट, डी का मतलब होता है डिजायर, ए का मतलब होता है एक्शन और एस का मतलब होता है सेटिस्फेक्शन। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किन बाजारों में सामान छोटे पैकेटों में बेचा जाता है? Goods are sold in small packet in the which market. तो ग्रामीण इलाकों में ऐसा किया जाता है क्योंकि ग्रामीण लोगों की आमदनी कम होती है, वो एक बार में ज़्यादा खर्चा नहीं करना चाहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी सेवा विपणन की विशेषता नहीं है? Which of the following is not a characteristics of सर्विस मार्केटिंग। तो यहाँ पे आपका सही ऑप्शन होगा सेपरेटेबिलिटी, पृथकत्व। ठीक है, अगला प्रश्न है, which of the following is known as market aggregation. निम्नलिखित में से किसे बाजार एकत्रीकरण के रूप में जाना जाता है? D marketing, meta marketing, mass marketing या मेगा मार्केटिंग। तो देखो मास मार्केटिंग को मार्केट एग्रीगेशन के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा। Which of the following involves target bulk purchaser and offering them special benefit and privilege. निम्नलिखित में से किसमें थोक खरीदारों को लक्षित किया जाता है और उन्हें विशेष लाभ या विशेषाधिकार प्रदान करने का प्रयास किया जाता है? तो ये किया जाता है फ्रिक्वेंसी मार्केटिंग में, आवृत्ति विपणन। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, it is also called ambush marketing. इसे घात विपणन भी कहा जाता है। Event marketing, morph marketing, guerrilla marketing या नन ऑफ दीज। तो देखो इवेंट मार्केटिंग जो है इसे एम्बुश मार्केटिंग भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, the basic objective behind what is to add value to the product significantly for winning the customers loyalty. किसके पीछे मूल उद्देश्य ग्राहकों की वफादारी जीतने के लिए उत्पाद में महत्वपूर्ण मूल्य जोड़ना है, वैल्यू जोड़ना है? तो ये होता है मार्क मार्केटिंग। मार्क मार्केटिंग यानी रूप विपणन। इसमें ऐसा प्रक्रिया किया जाता है कि प्रोडक्ट में कुछ एडिशनल विशेष वैल्यू जोड़कर ग्राहकों को लॉयल्टी को लेने का प्रयास किया जाता है। अगला प्रश्न है, वे बाजार जिसमें भारी मात्रा में सामान खरीदा और बेचा जाता है उसे हम थोक बाजार कहते हैं। ठीक है, होलसेल मार्केट। अगला प्रश्न है, कौन से वे खुदरा विक्रेता हैं जिनके पास व्यवसाय का कोई निश्चित स्थान नहीं होता है? तो ये होते हैं भ्रमणशील खुदरा विक्रेता यानी इटिनेरेंट रिटेलर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, departmental store is example of. Departmental store इसका उदाहरण है। तो बड़े पैमाने पर रिटेलिंग करने का यानी large scale retailing, option number B आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, what are retail store owned by a group of consumer themselves. किसे खुदरा स्टोर उपभोक्ताओं के एक समूह के स्वामित्व में माना जाता है? उपभोक्ता सहकारी भंडार, कोऑपरेटिव स्टोर्स। कोऑपरेटिव सोसाइटी में ही ना ये होता है कि जो उपभोक्ता होता है वो खुद ही जो है मिलजुल कर आपस में दुकानों को खोलते हैं, तो कंज्यूमर कोऑपरेटिव सोसाइटी में ऐसा होता है। अगला प्रश्न है, भंडारण से कौन सी उपयोगिता उत्पन्न होती है? Warehousing create which utility. तो ये क्रिएट करता है टाइम यूटिलिटी। ठीक है, समय उपयोगिता। जब तक माल बिके ना या जब तक लोग उसे लेने को तैयार ना हो तब तक उसकी कोई उपयोगिता नहीं है। उसे वेयर हाउस में रख लिया जाता है, समय को बीतने दिया जाता है और समय के साथ उसमें उपयोगिता पैदा होती है जब लोग खरीदने को तैयार हो जाते हैं। इस तरीके से टाइम यूटिलिटी डेवलप होती है। अगला प्रश्न है, what is a system of selling good directly to consumer through a network of self employed people.
स्वरोजगार वाले लोगों के नेटवर्क के माध्यम से ग्राहकों को सीधे सामान बेचने की एक प्रणाली है। Multi level marketing, wholesale marketing, vertical marketing या नन ऑफ दीज. तो इसे मल्टी लेवल मार्केटिंग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, in a small market what is better, three level channel, two level channel, direct marketing या ऑल ऑफ दीज. एक छोटे बाजार में कौन सा चैनल बेहतर है? तो डायरेक्ट मार्केटिंग यानी सीधा विपणन, ये छोटे मार्केट के लिए ज़्यादा उपयुक्त है। अगला प्रश्न है, sorting and grading of goods is considered as a function of wholesaler, retailer, manager या नन ऑफ दीज. वस्तुओं की छटाई और ग्रेडिंग करने का कार्य किसका होता है? तो ये रिटेलर्स का होता है, खुदरा विक्रेताओं का होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the major four element of distribution mix are channel of distribution, transportation, warehousing and inventory. ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। अगला प्रश्न है, नॉन स्टोर रिटेलिंग के तीन प्रमुख प्रकार हैं, प्रत्यक्ष बिक्री, प्रत्यक्ष विपणन और स्वचालित vending machine. Option number A आपका सही होगा। डायरेक्ट सेलिंग, डायरेक्ट मार्केटिंग और ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन, ये तीन ऐसे प्रकार हैं जो नॉन स्टोर रिटेलिंग के अंतर्गत अपनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, which of the following is not a non store retailing. निम्नलिखित में से कौन सा गैर खुदरा बिक्री नहीं है? तो कियोस्क मार्केटिंग नहीं है, रिटेल चैन भी नहीं है, डायरेक्ट मार्केटिंग भी नहीं है, यहाँ पे टेली मार्केटिंग हो जाएगा। टेली मार्केटिंग में कोई स्टोर की ज़रूरत आपको नहीं पड़ती है। अगला प्रश्न है, यह चैनल वह है जिसमें दो या दो कंपनियाँ स्वयं एक स्वतंत्र इकाई बनाकर विपणन अवसर का फायदा उठाने के लिए एक साथ जुड़ती हैं। This channel is one of which two or more companies join together to exploit the marketing opportunity either by themselves or by an independent unit. तो इसे हम हॉरिजॉन्टल चैनल के नाम से जानते हैं, क्षैतिज चैनल। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, थोक विक्रेता का कार्य नहीं है। What is not a function of wholesaler? Warehousing, भंडारण, ट्रांसपोर्टिंग, परिवहन, रिस्क बेयरिंग, जोखिम उठाना या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पे देखो ये तीनों ही जो है होलसेलर के फंक्शन होते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा कि इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो होलसेलर ना करता हो। अगला प्रश्न देखिए, Who is a retailer who has fixed place of business in a locality but goes on changing his place to exploit the market opportunities. वह कौन सा खुदरा विक्रेता है जिसने एक इलाके में व्यवसाय का स्थान निश्चित किया हुआ है, लेकिन बाजार के अवसर का फायदा उठाने के लिए वह अपना स्थान बदलता रहता है? Cheap jacks, hawker, market traders या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ये सही होगा, ऐसे लोगों को चीप जैक्स कहते हैं। अगला प्रश्न है, the retailer sales goods in. खुदरा विक्रेता सामान बेचता है भारी मात्रा में, छोटी मात्रा में, पर्याप्त नहीं या इनमें से कोई नहीं। तो देखो रिटेलर्स जो है स्मॉल क्वांटिटी में आइटम्स को बेचते हैं, छोटी मात्रा में बेचते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, यदि वस्तु सीधे उत्पादक से उपभोक्ता को जाती है तो इसे क्या कहा जाता है? If goods directly move from the producer to consumer it is called as, तो इसे जीरो लेवल चैनल कहा जाता है क्योंकि बीच में कोई भी नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which retailer open their shop on fixed days और date in a specified area. कौन से ऐसे रिटेलर हैं जो अपनी दुकानों को किसी निर्धारित दिन या तारीखों पे अपनी दुकानें खोलते हैं? हॉकर, कियोस्क, मार्केट ट्रेडर्स या नन ऑफ दीज. तो ये मार्केट ट्रेडर्स में आते हैं, बाजार के व्यापारी। ठीक है, कुछ विशेष मार्केट जो है कुछ विशेष इलाकों में केवल हफ्ते के कुछ दिन लगते हैं, किसी एक पर्टिकुलर डे पे लगता है, तो वहाँ पे बेचने वाले लोगों को मार्केट ट्रेडर्स कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ये आमतौर पर भं-, खाद्य भंडार होते हैं जो सुपरमार्केट की तुलना में आकार में बहुत छोटे होते हैं। These are generally food stores that are much smaller in size than a supermarket. Convenient store, discount store, specialty store या नन ऑफ दीज. तो ये कन्वीनियंट स्टोर होते हैं, सुविधाजनक दुकान, जैसे आपके मोहल्ले में चौराहे पे जो छोटी मोटी जनरल मर्चेंट की दुकानें होती हैं वो इस कैटेगरी में आती हैं। If advertising give focus on a particular product और brand it is known as, तो इसे प्रोडक्ट एडवर्टीजमेंट कहा जाता है क्योंकि वो प्रोडक्ट पे फोकस कर रहा है। अगला प्रश्न है, the financial exchange that takes place online between buyer and seller is known as. खरीदारों और विक्रेताओं के बीच में ऑनलाइन होने वाले वित्तीय आदान प्रदान को कहा जाता है, इसे हम ई मार्केटिंग कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी, ऑनलाइन तरीके से सामान की खरीद बिक्री करना या एक्सचेंज को बढ़ावा देना। अच्छा, ये देखो यहाँ वित्तीय आदान प्रदान दे दिया है, ठीक है ना, वित्तीय आदान प्रदान फाइनेंशियल एक्सचेंज की बात कर रहा है, तो ये ई पेमेंट सिस्टम हो जाएगा। यदि गुड्स का एक्सचेंज हो रहा है तो ई मार्केटिंग हो जाएगा, और जब वित्तीय की बात कर दिया तो ई पेमेंट सिस्टम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वह बाजार जिसमें आपूर्ति मांग से अधिक हो, market in which supply is greater than demand. तो यहाँ पे सप्लाई जब ज़्यादा है तो इसे बायर्स मार्केट कहेंगे, खरीदारों का बाजार। अगला प्रश्न है, वह व्यक्ति जो किसी उत्पाद या सेवा को अपने उपभोग के लिए या दूसरों के लिए खरीदता है उसे क्या कहते हैं? A person who purchase a product और service either for his own consumption और फॉर अदर्स is known as, तो इसे हम कस्टमर्स कहते हैं। ठीक है, यदि केवल स्वयं के उपयोग के लिए ले तो कंज्यूमर है, यदि केवल दूसरों को बेचने के लिए या आगे के लिए ले तो बायर है, लेकिन यदि दोनों में कुछ भी हो सकता है तो इसे हम कस्टमर्स के कैटेगरी में रखते हैं। अगला प्रश्न है, the word channel derived from the French word. Channel शब्द फ्रेंच शब्द से लिया हुआ है, ये फ्रेंच नहीं है, फ्रेंच है, तो ये कैनाल से लिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, a channel strategy that limit availability of product to a few carefully selected outlet in a given market area, तो इसे सेलेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा, यानी चुनिंदा जगह पे हम माल को पहुंचा रहे हैं, वहां से बेचना चाहते हैं। What is a marketing channel that has no intermediaries level? एक विपणन चैनल जिसमें कोई मध्यस्थ का स्तर नहीं है उसे हम क्या कहेंगे? इसे हम कहेंगे direct marketing channel. Option number A आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the benefit of marketing channel और मार्केटिंग चैनल के फायदे क्या हैं? Cost saving, time saving, financial support given या ऑल ऑफ द एबव। तो यहाँ पे ऑल ऑफ दीज हो जाएगा। ये सभी मार्केटिंग चैनल के फायदे होते हैं। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। बहुत सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत सारे माइनर पेपर्स के भी वीडियोज आपके लिए आने वाले हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। Good day to all of you.